हारुफिक्स सैमसंग M21, कॉन्फरेंस कॉल नौट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तो, स्वागर अब सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है सैमसंग के डिवाइस पे कॉन्फरेंस कॉल नौट वर्किंग प्रॉब्लम सॉल्फ कर सकते है तो दोस्तो यहाँ पे कॉन्फरेंस कॉल के रिलेटेट आपको काफी सारे चीज़े जानने को मिल जाएगा क्यों ऐसा प्रॉब्लम क्रेड होता है कैसे आपको फिक्स करना है कॉन्फरेंस कॉल कैसे चलते है कैसे काम करते है किस तरीके से आपको सेटिंग्स बगरा करना है ठीक है वीडियो को शुरू से लेके आन तक देखे आपका प्रॉब्लम जरू फिक्स हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आए तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकून को क्लिक करे अगर आप आप आनलाइन पैसा कामाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रोब्लिम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो यहाँ पर आपको सबसे पहले करना क्या आए अगर कॉन्फरेंस कॉल काम नहीं करते हैं तो दोस्तो अगर आपका conference call में यहाँ पर problem आ रहा है तो आप सबसे पहले जाए अपने mobile के setting पर scroll down करके नीचे में आ जाए general management पर जाके आपको reset पर click करना है और reset network setting पर click करके reset setting पर click करना है और mobile password भर देना है ठीक है उसके बाद दोस्तो आपको यहाँ पर बेक करना है बेक करने के बाद आपको जाना है apps पर and scroll down करते हुए आपको थोड़ा सा नीचे में जाके अपना जो यहाँ पर option f1 service का तो उसको open करना है and then आपको storage पर click करना है clear data कर देना है clear data ok करने के बाद ही आपको बेक करना है और permission पर जाना है सारे permissions को allow कीजिए permissions allow करने के बाद दोस्तों आप अपने device को restart करें ठीक है restart करें अपना connections के option पर जाए mobile network को 4G पर set कीजिएगा 4G पर set होना चाहिए आपका wall calls enable होना चाहिए ठीक है wall call enable होना चाहिए network 4G mode पर होना चाहिए उसके बाद जाके आप video call प्लेस कीजिए problem fixed हो चुका होगा तो इस तरह किसे दोस्तों conference call not working problem fix कर सकते है by any chance अगर आपको इसके related कोई भी problem आते तो आप जाए दोस्तों आपने software update कर लिजिए ठीक है जेसी software update करेगा आपका सारे issues सारे problem solve हो जाएगा तो conference call करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले तो यहाँ पर एक number को dial करना होता है ठीक है एक नमबर को तो इस तरह के से दोस्तों यह चीज़ काम करते हैं तो एट कॉल कर दीजिए उसके बाद आपका conference call connect हो जाएगा एंड आप conference में बात कर सकते हैं ठीक है तो बस दूस्तों इतना है solution में आपको अभी के लिए suggest करूँगा अगर कोई भी डिक्कते आते तो आप हमें WhatsApp पर contact कर सकते WhatsApp नमबर स्क्रीन पर आपको डिखाई देगा ठीक है आज के लिए बस इतना ही thanks for watching